Hello everyone, welcome to easyexamnotes.com. And in Python अब तक हम इन टॉपिक्स को डिस्कस कर चुके हैं। And in this episode we are going to discuss about identity operators in Python. Now यहाँ पर हम एक वेरिएबल लेते हैं, उस वेरिएबल को मैंने नेम दे दिया नंबर। ओके, हम यहाँ पे लिस्ट ले लेते हैं। इस लिस्ट के अंदर मैंने थ्री वैल्यूज रखी, one, another one is two, then यहाँ पर हमने पुट कर दिया थ्री। यहाँ पर हम वन मोर वेरिएबल ले लेते हैं, उस वेरिएबल को मैंने नेम दे दिया गिनती। ओके, वो गिनती के अंदर भी हमने लिस्ट पुट कर दी लाइक this. अब हम लोग यहाँ पर एक ऑपरेटर का यूज़ करते हैं प्रिंट स्टेटमेंट के अंदर, that is number equal to equal to गिनती। ओके, सिंपल मीन्स प्रोग्राम को सेव करता हूँ। प्रोग्राम को हमने सेव किया डी ड्राइव में as easy exam notes dot P Y के नेम से। अब प्रोग्राम को रन करके देख लेते हैं। सो यदि हम देखें तो हमें आउटपुट क्या मिल रहा है यहाँ पे, ट्रू। ओके, ट्रू क्यों मिल रहा है? Because number is equal to गिनती। अगर दोनों लिस्ट के अंदर हम देखें तो values are same, here is one two three and in गिनती also here is one two three. And अब मैं इस स्टेटमेंट को कॉपी करता हूँ, यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया। इन प्लेस ऑफ गिनती I am writing here is. Okay, so हम सेव करके देख लेते हैं क्या इफेक्ट गिरता है प्रोग्राम के ऊपर। ओके, सो यदि हम देखें जब हमने इक्वल स्टेटमेंट का यूज़ किया तो हमको ट्रू मिल रहा है, और जब ने जब हमने इज़ का यूज़ किया तो हमको यहाँ पर फॉल्स मिल रहा है। मीन्स आउटपुट हमारे सामने कुछ इस तरह से, यहाँ पर हमें मिल रहा है ट्रू और यहाँ पर हमें मिल रहा है फॉल्स। इक्वल ऑपरेटर का हमें यूज़ पता है कि यहाँ पर कंपेरिजन हो रहा है कि नंबर के पास जो वैल्यूज़ है सेम वैल्यू गिनती के पास है कि नहीं। Okay, so both the values are same for number and गिनती, that means हमें आउटपुट में यहाँ पे क्या मिला, ट्रू। बट यहाँ पर जो हमने इज ऑपरेटर का यूज़ किया है, this is operator is known as identity operator. So is operator का मीनिंग यहाँ पर यह है कि जो वैल्यूज नंबर के पास है सेम वैल्यू गिनती के पास होना चाहिए। बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, नंबर के पास खुद का वन टू थ्री है, ओके, और गिनती के पास खुद का वन टू थ्री है, डेट मीन्स हमें यहाँ पर क्या मिला, फॉल्स। अब मैं यहाँ पर वन मोर वेरिएबल लेता हूँ सीरीज के नेम का, और सीरीज इक्वल्स टू हमने यहाँ पर कर दिया नंबर। अगेन मैं इस स्टेटमेंट को कॉपी करता हूँ, ओके, यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया। This time number is, okay, यहाँ पर हम पुट करते हैं सीरीज वेरिएबल को और देखते हैं कि हमें आउटपुट क्या मिलता है।
सो यदि हम देखें हमें आउटपुट यहाँ पर मिल रहा है true. Okay, for equal operator, then first is is giving false, second is is giving true. That means हमें यहाँ पे आउटपुट क्या मिल रहा है, ट्रू। यहाँ पर हमें ट्रू इसलिए मिल रहा है बिकॉज जो सीरीज है, ओके, वो सेम वेरिएबल है जैसा कि नंबर है। यदि हम लोग देखें तो यहाँ से हमको मालूम पड़ जाएगा series is same as number, इसीलिए हमको इज ऑपरेटर क्या दे रहा है, true, and is is identity operator. अब जिस तरह से इज ऑपरेटर होता है, ओके, ठीक वैसा ही होता है is not operator, just opposite of is operator. Here number is not गिनती, सो यहाँ पर हमें क्या मिलेगा, yes true. Here number is not series, तो हमें यहाँ पर क्या मिलने वाला है, false, because number is series. So जिस तरह से हमने इज और इक्वल में डिफरेंस बताया था, this is the comparison operator, ठीक उसी तरीके से इज नॉट के साथ में हम डिफरेंस निकाल सकते हैं नॉट इक्वल टू ऑपरेटर का। सो यहाँ पर हम यूज़ करते हैं नॉट इक्वल टू ऑपरेटर, दोनों में डिफरेंस है, not equal to operator and is not operator के अंदर। सो, हमारे पास आइडेंटिटी ऑपरेटर्स कौन कौन से हैं, एक हमने अभी डिस्कस किया इसके बारे में, another one is is not. So इस एपिसोड में डिस्कस करने के बाद हमें पता है कि इज और इक्वल ऑपरेटर में क्या डिफरेंस है, साथ ही हमको ये भी पता है कि is not and not equal to operator में क्या डिफरेंस है, और अब हम आइडेंटिटी ऑपरेटर्स का यूज़ भी कर सकते हैं। And in next episode we are going to discuss about membership operators in Python. Thank you, thank you for watching.